एक बार फिर से मैंने Niyojit Teacher News 2.0 में आप सभी शिक्षक साथियों का स्वागत है। आइए देखते हैं शिक्षा विभाग से एक बड़ी अपडेट। आपको बता दें कि पत्रांक चौबीस छियासी दिनांक बाईस सात दो हज़ार तेईस के आदेशानुसार नगर नि, नगर निकाय सीमा के आठ किलोमीटर के अंदर की दूरी पर अवस्थित विद्यालयों में कार्यरत सभी शिक्षकों को अब बढ़ेगा वेतन, यानी शहरी आवास दर से मिलेगा उनका वेतन। अगर वह ग्रामीण क्षेत्र में है और उनका जो नगर निकाय का सीमा है उससे आठ किलोमीटर के परिधि के अंदर उनका विद्यालय है, तो वैसे सभी शिक्षकों को सूची उपलब्ध कराने के लिए आदेशित किया गया है ताकि उनका नए दर से वेतन भुगतान किया जा सके। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। उससे पहले मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। तो आइए देखते हैं वीडियो को विस्तार से। जैसा कि स्क्रीन पर यह पत्र देख रहे हैं, यह गोपालगंज जिला का है, जिसमें जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना गोपालगंज के द्वारा यह पत्र जारी किया गया है। कार्यपालक पदाधिकारी नगर परिषद गोपालगंज, नगर पंचायत हथुआ मीरगंज, नगर पंचायत कटिया, नगर परिषद बरौली और जिला गोपालगंज। इसमें विषय दिया हुआ है नगर निकाय सीमा से आठ किमी के अंदर की दूरी पर अवस्थित विद्यालयों की सूची उपलब्ध कराने के लिए, यानी आठ किलोमीटर के परिधि के अंदर जितने भी विद्यालय हैं उनका सूची उपलब्ध कराने के लिए आदेशित किया गया है। उपयुक्त विषय अंकित करना है कि शिक्षकों द्वारा शहरी आवास भत्ता हेतु आवेदन समर्पित किया जा रहा है। नगर निकाय सीमा से दूरी की आवश्यकता है के आलोक में अनुरोध है कि आपके नगर निकाय की सीमा से आठ किलोमीटर की अंदर अवस्थित विद्यालयों की सूची विहित प्रपत्र में अधोहस्ताक्षरी कार्यालय को उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें। यहाँ पर विहित प्रपत्र दिया हुआ है जिसमें क्रम संख्या है, विद्यालय का नाम है, नगर निकाय का नाम है और नगर निकाय की सीमा से विद्यालय की दूरी देना है कि कितना नगर निकाय की सीमा से यह दूरी पर विद्यालय है। तो इस तरह अब इस आदेश हो चुका है जारी। अब शिक्षकों को चार प्रतिशत के वेतन में वृद्धि हो जाएगा, क्योंकि जो शिक्षक ग्रामीण क्षेत्र में थे उनका चार प्रतिशत एच आर ए मिलता था, लेकिन यह जो शहरी आवास दर से भत्ता मिलेगा तो उनका चार प्रतिशत के जगह पर यह आठ प्रतिशत मिलने लगेगा। तो इस तरह आपको बारह सौ से पंद्रह सौ रुपये तक की शिक्षकों की वेतन में बढ़ोतरी हो जाएगी। तो वीडियो में इतना ही। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को एक लाइक अवश्य करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इस तरह का शिक्षा विभाग से लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए।